हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhun Priya ki Entertainment में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी पांच सफ़ेद चीज़ों के बारे में जिनका सेवन करना गर्भावस्था के दौरान हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, हर गर्भवती महिला ये सोचती है कि वो ऐसी चीज़ों का सेवन करे जिससे वो और उसका बच्चा दोनों सेहतमंद रहें। आइए दोस्तों जानते हैं कि ऐसी कौन सी पांच चीज़ें हैं जिनका सेवन करना गर्भावस्था के दौरान हानिकारक हो सकता है माँ और बच्चे दोनों के लिए। तो आइए देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे चीनी के बारे में। pregnancy में इसका सेवन करना हानिकारक भी हो सकता है। मीठा खाद्य पदार्थों का आनंद तो अक्सर सभी लोग लेते हैं और इसे छोड़ पाना बहुत ही कठिन होता है, पर गर्भावस्था के दौरान मीठा खाते समय आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। गर्भावस्था में मीठा खाने से आपके गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास पर इसका उल्टा असर पड़ता है। इसके अलावा ज़्यादा मीठा खाने से गर्भवती महिलाओं का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, इंसुलिन व ग्लूकोज का स्तर भी बढ़ जाता है। दोस्तों, स्वस्थ गर्भावस्था के लिए आपको थोड़ा बहुत वजन बढ़ाना सामान्य है और ये आवश्यक भी है, पर इस समय बहुत ज़्यादा वजन बढ़ने से आपकी पीठ में दर्द हो सकता है और साथ ही दांतों की समस्या उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों, अगर आप मीठा खाना ही चाहते हैं तो आप चीनी की जगह आप गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जिसमें आयरन भी होता है। चीनी बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है गर्भावस्था के दौरान, इसलिए आप इसका कम मात्रा में सेवन करें। दोस्तों, दूसरी सफ़ेद चीज़ है सफ़ेद चावल। सफ़ेद चावल का सेवन करने से ये हमारी बॉडी में शुगर तैयार कर लेता है। वैसे तो सफ़ेद चावल का सेवन करना एक अच्छा स्रोत है कार्बोहाइड्रेट के लिए, पर ये उन गर्भवती स्त्री के लिए काफ़ी नुकसान है जिनको पहले से ही डायबिटिक है। इसलिए अगर आप खाना ही चाहते हैं चावल, अगर आपको पसंद है तो आप ब्राउन राइस का सेवन कर सकते हैं, ये pregnancy में सेफ रहता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे तीसरी चीज़ की और वो है नमक। नमक में सोडियम क्लोराइड होता है। वैसे तो pregnancy में माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत ज़रूरी होता है सोडियम क्लोराइड, परंतु इसका अत्यधिक सेवन करने से एडिमा, बच्चे को किडनी की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। इसके साथ साथ बॉडी में पानी की कमी और सूजन आने से संबंधित समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। इसलिए आप कोशिश करें pregnancy के टाइम पे हाई सॉल्ट फूड को आप अवॉइड करें और नमक की मात्रा को एक बैलेंसिंग रूप में लें, ताकि इससे आपको और आपके बच्चे को कोई भी दिक्कत ना हो। दोस्तों, अगला है कच्चा दूध। कच्चे दूध में बैक्टीरिया मौजूद होता है जो बच्चे के तंत्रिका संबंधित विकास को प्रभावित कर सकता है। इससे बॉडी में इन्फेक्शन भी हो सकता है। इसलिए आप कोशिश करें कि pregnancy के टाइम पे कच्चे दूध का सेवन बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, अब हम बात करते हैं हमारे पांचवी सफ़ेद चीज़ की और वो है मैदा। मैदे से पास्ता, बिस्किट, ब्रेड, नान ये सब चीज़ें बनती हैं जो खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, लेकिन ये हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती हैं और pregnancy में तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं। इसीलिए ध्यान रखें कि इसकी उचित मात्रा में ही इसका सेवन करें। आप कभी-कभी तो मन करे तो आप इसको खा सकते हैं, लेकिन अगर आप बिना सोचे समझे खाते रहेंगे तो ये हमारी बॉडी में कैलोरी बढ़ाने का काम करती हैं, जिसके साथ-साथ मोटापा भी बढ़ता है और ज़्यादा फैट pregnancy में हानिकारक हो सकता है आपके और आपके बच्चे के लिए। इसीलिए ध्यान रहे कि आप एक हेल्दी डाइट लें और अगर आप मैदे से बनी हुई चीज़ों का सेवन करते हैं तो ध्यान रखें इसकी उचित मात्रा में ही इसको सेवन करें।
तो दोस्तों, ये थी पांच सफ़ेद चीज़ें जिनका सेवन करना pregnancy के टाइम पे हानिकारक हो सकता है, इसलिए आप इन चीज़ों का सेवन उचित मात्रा में ही लें और अपनी pregnancy के टाइम पे खूब पानी पिएं, अपने बॉडी को हाइड्रेट रखें, अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ें और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को and keep watching, keep supporting Dhun Priya ki Entertainment.